Hello friends, today was a really fantastic fantastic day. हालांकि निफ्टी की एक्सपायरी थी बट बैंक निफ्टी ने धमाका किया। अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छा एनालिसिस बैंक निफ्टी का चला। And at the same time अगर आप भी चाहते हो कि कल का एनालिसिस कैसे होगा, क्या होगा, मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा, ये सब कुछ जानना, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब। और आज जैसे बैंक निफ्टी के ट्रेड्स बढ़िया चले, अगर आपको ये एनालिसिस देखना है, जानना है इंट्राडे में कैसे करते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप कम्युनिटी की लिंक है उसे क्लिक करना। आइए देखते हैं, जब मैं कह रहा हूँ कि आज बहुत सही गया दिन, तो एक्चुअली हुआ क्या। अगर आप देखोगे मॉर्निंग को ही 922 बैंक निफ्टी 43,600 का सीई और एंट्री अगर आप देखोगे 310 और लगभग लगभग 380 का हाई किया। उसके बाद में अगर आप देखोगे 923 को निफ्टी का ट्रेड, बाद में एक 19350 का स्कैल्पिंग भी किया जहां पे 15 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस हिट हो गया। ओके, बाद में 43,700 वापस यहाँ पे कुछ हम पॉइंट्स बटोर सके और फाइनली और एक बढ़िया 11 बजे आप देखोगे तो बैंक निफ्टी का 43,700 का पीई, एंट्री 305, टारगेट 418 का। और दिन भर में क्या हो गया, ये लिखा जोखा जो फाइनल जो है वो आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ। टोटल 205 पॉइंट्स इन बैंक निफ्टी और निफ्टी में 9 पॉइंट्स का लॉस हो गया। टोटल ट्रेड्स टेकन वाज 5। और यहाँ पे अगेन मैं ये कहूँगा, चलो ये 205 छोड़ दो, 50-60 पॉइंट्स भी अगर आप ले सके with 9 points type stop loss तो भी आप बढ़िया कर रहे हो। अब ये एनालिसिस कल के लिए अगर आपको चाहिए तो क्या करोगे, वापस जैसे मैंने कहा डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप कम्युनिटी की लिंक है वहाँ पे आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो आज कौन से कौन से स्टॉक्स करने वाला हूँ, तो F A C T fertilizer का, J P power, I D B I bank, Suzlon का ऑलरेडी बहुत बार किया है तो मैं नहीं करूँगा, एक बार और टाटा स्टील करूँगा। अगर आपके स्टॉक कहाँ पे अटके हैं, आप चाहते हो कि मेरे से एनालिसिस करवाना, कहाँ पे एंट्री होनी चाहिए, क्या सही टाइम है नहीं है, आप क्या करोगे, कमेंट में जो है वहाँ पे अपना स्टॉक्स डालोगे, कितने बार कमेंट किया है वो भी डालोगे। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप 3 या 4 भी अगर आपका रिपीट हुआ है तो नॉर्मली हम आपका स्टॉक्स का एनालिसिस करेंगे। सुजलॉन ऑलरेडी बहुत बार कर चुके हैं तो आप पिछले वीडियोस देख लेना, उसमें आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा सुजलॉन का एनालिसिस। चलो अब निफ्टी बैंक निफ्टी पे बढ़ते हैं। आज थोड़ा सा वापस मैं आपको कंसेप्ट के बारे में सिखाऊंगा। जैसे कल का आपने बहुत पसंद किया कंसेप्ट, ऑप्शन 1, ऑप्शन 2, ऑप्शन 3, अब थोड़ा सा निफ्टी के एनालिसिस का कंसेप्ट करूंगा। अब यहाँ पे देखोगे ना, ये निफ्टी का मैं आवरली चार्ट से ट्राई करता हूँ सिखाने के लिए, क्योंकि एनीवेज हम कल के लिए ही ट्रेड कर रहे हैं, हम लॉन्ग टर्म व्यू नहीं रख रहे हैं। ओके, अब यहाँ पे ये थोड़ा सा मैं निकाल देता हूँ। ये, ये पूरा का पूरा ट्रेड एनालिसिस करने का मेरे पास तीन तरीके हैं। सबसे सिंपल जो तरीका है, okay, that is pure price action. Okay, just मैं क्या करूँगा, सपोर्ट देखूंगा, रेजिस्टेंस देखूंगा, सप्लाई देखूंगा, डिमांड देखूंगा। ओके, ये एक सिंपल तरीका हो गया। ये कहाँ पे भी यूज़ हो सकता है, आपको रेंज मिल जाएंगे। सेकंड एक बेहतरीन तरीका है, भले प्राइस एक्शन का ही पार्ट है, बट आप स्पेसिफिक ट्रेड्स लोगे ट्रेंड लाइन के भरोसे पे। Very good, fantastic. तीसरा और एक तरीका है जहाँ पे आप प्राइस एक्शन भी नहीं करोगे, ट्रेंड लाइन भी नहीं करोगे, आप प्योरली इंडिकेटर्स जैसे कि बॉलिंजर बैंड्स, आरएसआई, मैकडी, ये देख के, भले चाहिए तो उसमें आप मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस डाल सकते हो, बट आप ये तीन यहाँ पे आप ये करोगे। ओके, अब आप मुझे बताना कि नॉर्मली आप कौन सा एनालिसिस करते हो? Pure price action, just price देख के, ना ही ट्रेंड लाइन लगाया, ना ही कोई इंडिकेटर लगाया, लेफ्ट साइड देखा सपोर्ट किधर है, रेजिस्टेंस किधर है, कहाँ से रिवर्सल आया था, उसके हिसाब से एंट्री लेना चालू किया, या आप ट्रेंड लाइन के भरोसे पे करते हो, प्योरली ट्रेंड लाइन एक्शन, या फिर आप कोई इंडिकेटर्स जैसे कि Bollinger band, R S I, MACD या इलियट वेव्स भी, या आप कौन से हिसाब से ट्रेड एनालिसिस करते हो, मुझे ये तीन ऑप्शन में से बताना, या आप चाहिए तो आप अपना भी एनालिसिस के मेथड यहाँ पे डाल सकते हो। ये कि, और मैं हर एक कमेंट पढ़ूंगा, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा आपको हर एक इसका पॉजिटिव और नेगेटिव साइड बताना है। ओके, अब यहाँ पे आप देखोगे ना, अगर मैं ट्रेंड लाइन के भरोसे पे ट्रेड करूं, ओके, ट्रेंड लाइन के भरोसे पे मैं ट्रेड करने जाऊं, तो होता क्या है ना, आप खुद देख लो, हर बार ट्रेंड लाइन फिट नहीं होती है। ऑफकोर्स ट्रेंड लाइन के लिए मुझे टू पॉइंट्स चाहिए, बट आप देखोगे ना, मीन्स मैं अब भी जो बाइंग का डिसीजन कब लूँगा, जब ये यहाँ पे आएगी फिर ऊपर जाएगी, या फिर ये नीचे आके रिटेस्ट होके नीचे जाएगी, बट ये पूरा का पूरा मुंह मेरा वेस्ट है। ओके, यहाँ पे मैं कुछ नहीं करूँगा क्योंकि ट्रेंड लाइन कुछ भी नहीं मुझे बता रही है। और आप कहोगे सर आप ये क्यों नहीं करते हो कि आप और एक ट्रेंड लाइन निकालो, ओके, आप और एक ट्रेंड लाइन निकालो, but to be really honest ये इतना अच्छा नहीं चलता है। ओके, स्लोप्स वेरी जो ट्रेंड लाइन के होते हैं वो, और इसको वही टाइम फ्रेम में देखने से अच्छा फिर मैं क्या करूँगा, आवरली में एक ट्रेंड लाइन देखूँगा और एक 15 मिनट्स में ट्राई करूँगा कि कुछ ट्रेंड लाइन बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। तो आइए देखते हैं उस हिसाब से कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ओके, ये पहला, ये दूसरा, वाव, यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग लगभग यही कर्व में मैंने तीन पॉइंट्स को फिट करने की कोशिश की है। कौन सा पॉइंट? पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट। अब आप देखोगे ना ट्रेंड लाइन यहाँ पे क्या करना है नहीं बताएगा, यहाँ पे क्या करना है नहीं बताएगा। तो ट्रेंड लाइन से कभी-कभी स्काल्पिंग जो है ना, छोटे-छोटे ट्रेड्स लेना वो बहुत मुश्किल होता है। आप एक अच्छा खासा रेंज में ट्रेड कर सकते हो, बट आप ट्रेंड लाइन से स्काल्पिंग नहीं कर सकते। ओके, अब यहाँ पे चलो एक तो मुझे पता चला कि but nevertheless trend lines are very very powerful. अब यहाँ पे देखोगे ना हमारा हिसाब किताब कल के लिए बहुत सिंपल हो गया है। आ, क्या है ये? तो बहुत सिंपल है क्योंकि ऑलमोस्ट आप देखोगे ना ऑलमोस्ट एक दो और ये तीसरे यहाँ पे भी टच हुआ था और ये चौथा है, तो ये एक ट्रेंड लाइन का इम्पोर्टेंट सपोर्ट हो सकता है। तो मैं क्या करूँगा, बहुत सिंपल, फोर्टी थ्री, ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, ध्यान रखना। Okay, forty three, forty three six fifty retesting B N F short के बारे में सोचूंगा। ओके, इसका मतलब क्या है थोड़ा सा देख लो। आ, नीचे आ गया, रीटेस्टिंग किया और फिर जब फोर्टी थ्री सिक्स फिफ्टी आएगा तब मैं एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन के हिसाब से पहला मेरा क्या लेवल रहेगा तो फोर्टी थ्री फाइव ट्वेंटी और उसके बाद क्या रहेगा तो फोर्टी थ्री टू हंड्रेड। तो नीचे के साइड पे लेवल्स कौन से हो गए ये भी देख लो। ट्रेंड लाइन प्रॉपर अगर रीटेस्टिंग हो गया तो फोर्टी थ्री फाइव ट्वेंटी पहला टारगेट और forty three three hundred second target. Concept क्या है? Purely trend line. But जिस हिसाब से ये बैंक निफ्टी ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रही है तो मोस्टली मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि फोर्टी थ्री सेवन सेवेंटी एट के बाद या फिर फोर्टी थ्री सेवन एटी अगर कैंडल क्लोज हो रही है प्रॉपर फिफ्टीन मिनट्स में, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बैंक निफ्टी अप के बाद मुझे फोर्टी फोर के देने के चांसेस है। ओके, तो ये एनालिसिस जो प्योरली आज ट्रेंड लाइन के बेसिस पे किया था, बहुत सिंपल था। नीचे आया तो मैं ऐसे ही नहीं लूँगा, रीटेस्टिंग करूँगा। ऊपर गया तो भी ऐसे नहीं लूँगा, 43,780 जो एक मेजर रेजिस्टेंस है उसके ऊपर जाएगा तो 44 के जो कि ट्रेंड लाइन का एक रेजिस्टेंस है वहाँ तक करूँगा। तो ये बेसिस में अगर आप क्या ट्रेड करते हो, आपको ये इस, इसको आजमा लो, क्योंकि ये नॉर्मली मैं price action, support and resistance, supply demand से करता हूँ। ये एक प्योरली ट्रेंड लाइन है। आपको ये कैसे लगा मुझे कमेंट करके बताना। क्या आप ट्रेंड लाइन से करना चाहते हो या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस से करना चाहते हो, ये मुझे ये करो बताओ। ओके, अब सेकंड मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे मैं एक बॉलिंजर बैंड 15 मिनट्स में लगाऊंगा और आपको बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे ट्रेड करने को कहूँगा। ओके, तो वेरी वेरी सिंपल है बॉलिंजर बैंड का कंसेप्ट। यहाँ पे आप देखोगे ना, ये एक अच्छा खासा सपोर्ट है। ओके, और नॉर्मली uh, होगा क्या कि nineteen four thirty, okay, nineteen four thirty is basically long side. Okay, पहला टारगेट क्या रहेगा, नाइनटीन फोर सिक्सटी। ओके, अब नाइनटीन फोर थर्टी के नज़दीक कितना भी ऊपर जाए और नीचे अगर मुझे ऐसा कुछ रेड कैंडल बनते हुए दिख रहा है या ऐसा कुछ पैटर्न दिख रहा है, तो मैं क्या करूँगा, वापस नाइनटीन थ्री एट्टी तक का मेरा टारगेट रहेगा। ये कंसेप्ट आप समझ लो। बॉलिंजर बैंड बहुत सिंपल है। 20 मूविंग एवरेज के ऊपर ये जोन में बुलिशनेस है, 20 मूविंग एवरेज के नीचे ये जोन में बेरिशनेस है। ओके, अब ये जो बॉलिंजर बैंड को, लोअर बॉलिंजर बैंड को काट रहा है ना, ये स्ट्रेंथ दिखा रहा है। अब इमीडिएटली ऊपर तो नहीं जाएगा, ये मैक्सिमम पुल बैक कहाँ तक होगा, 19420। अगर 20 सिंपल मूविंग एवरेज के चला गया तो वेरी, और रिस्पेक्ट किया उसके ऊपर ही रहा तो वेरी हाई चांसेस की मार्केट ऊपर जाएगा। 19420 के यहाँ पे अगर रेड कैंडल, ओके, अगर रेड कैंडल कुछ बन गई तो आपके क्या हो गए, ये स्टॉप लॉस, ये एंट्री और ये पहला टारगेट और ये दूसरा टारगेट। तो नीचे के टारगेट कौन से है, 350, 380, टारगेट 1, 350, 19350, 19380 टारगेट 1, ये टारगेट 2 हो गया। एंट्री कहाँ पे हो गया, 19,410 के आसपास। स्टॉप लॉस क्या हो गया, 19,430।
अगर इसके ऊपर चला गया तो आप क्या करोगे, 19460 का पहला टारगेट, बट ये सपोर्ट लेना चाहिए, 20 सिंपल मूविंग एवरेज को रीटेस्ट करना चाहिए। तो 19460 का पहला टारगेट, 19500 का दूसरा टारगेट। तो ये हो गया एक सिंपल बॉलिंजर बैंड से ट्रेड करने का तरीका। ये आपको कैसे लगा, क्या बॉलिंजर बैंड से आपको लेवल सही पता चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं, ये भी मुझे कमेंट करके बताना। अब मैं आऊँगा अपने इम्पॉर्टेंट चीज़ पे कि हम लोग एफ ए सी टी का analysis fertiliser and chemicals purely Bollinger band के बेसिस पे करेंगे। ये वीकली चार्ट है। आ, यहाँ पे क्या हो रहा है तो ऑलमोस्ट आप देखोगे ना स्ट्रेंथ तो है क्योंकि 20 एस एम ए के ऊपर ही है, बट फिलहाल मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं करूँगा क्योंकि ये वापस नीचे जाके जब 600 से वापस ऊपर आ जाए ना, that will be the best point. फिलहाल यहाँ पे क्लियर कट सेलिंग प्रेशर दिख रहा है, ओवरऑल स्टॉक बुलिश है बट एंट्री पॉइंट सही नहीं है। आइदर 800 के ऊपर एंट्री पॉइंट होगी या 580 के आसपास, बीच में नहीं क्योंकि नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा है। ओके, आईडीबीआई देखते हैं, चलो फटाफट। प्योरली बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं है क्योंकि 20 एस एम ए के नीचे चला गया है। आइदर 65 के ऊपर आएगा तब लूँगा या फिर 52 के आसपास अगर जिस तरीके से यहाँ पे सपोर्ट लिया था वैसे लूँगा, और कहाँ तक ट्रेड करूँगा 72। तो यहाँ पे आप देखोगे ना बॉलिंजर बैंड से आप भी अपने स्टॉक्स का आसानी से एनालिसिस कर सकते हो। ओके, और फाइनली टाटा स्टील देख लेते हैं कि बॉलिंजर बैंड से कुछ बता रहा है कि नहीं बता रहा है। ये हो गया टाटा स्टील। आ, अब यहाँ पे देखोगे ना टाटा स्टील में सेल आउट तो हो गया बट 20 एस एम ए का सपोर्ट नहीं लिया। अब आइदर मैं क्या करूँगा कि 125 के ऊपर ट्रेड करने को देखूंगा या फिर 108 के आसपास अगर कुछ इस तरीके से पैटर्न बन गया तो वापस मैं 120 तक ट्रेड करने देखूंगा। फिलहाल के लिए टाटा स्टील बिल्कुल भी सही नहीं है। हमें चाहिए कि 125 के ऊपर चले जाए या फिर नीचे आएगा तो 108 के यहाँ पे सपोर्ट ले। ये दोनों बाइंग पॉइंट सही है। इसके बीच में अगर आप लोगे सडन पुल बैक नीचे आ गया तो स्टॉप लॉस हिट होगा। तो आज का आपका आपको सेशन कैसे लगा, जहाँ पे मैंने बॉलिंजर बैंड बताया, ट्रेंड लाइन बताया, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तो मैं हमेशा बताते रहता हूँ, प्राइस एक्शन हमेशा बताते रहता हूँ, तो मुझे कमेंट करके बताना। Thanks a lot. कल फिर मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को हिट करना मत भूलना।